नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल जेबी MONITOR में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग समझ गए होंगे हमारा थंबनेल देखकर कि आज की इस वीडियो में हम आपको क्या बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, paytail से रिलेटेड मैं आपको जो है कुछ यहाँ पर नया बताने वाला हूँ। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते होंगे कि मैंने चैनल पे अपने जो है एक वीडियो बनाई थी कि paytail एप्लीकेशन में लोन लिमिट के लिए कैसे अप्लाई किया जाता है। तो दोस्तों मैंने जो है उसका पूरा प्रोसेस बताया था। उसके बाद में काफ़ी सारे लोगों की ये कमेंट आ रही थी कि सर जो इसमें आप लोगों को पता होगा कि जो आपको लिमिट मिलती है उसको आप जो है जो paytail का मर्चेंट अकाउंट होता है उसका क्यूआर कोड होता है, जब तक कि आप जो है उसको स्कैन नहीं करोगे तब तक आपको जो है इसमें लिमिट देखने को नहीं मिलेगी। क्या कोई ऐसा तरीका है जिसकी मदद से हम जो है बिना क्यूआर कोड को स्कैन करे ही लिमिट को देख सकें, उसको यूज़ कर सकें? तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है बिना क्यूआर कोड की मदद से अपने लिमिट को देख सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे हैं वो कमेंट करते हैं कि सर अपना जो है अपने क्यूआर कोड जो है paytail वाला वो हमें सेंड कर दीजिएगा, तो भी वो भी जो है मैं आपको क्यूआर कोड देने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप भी जाना चाहते हो तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में बेल आइकन वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है सबसे पहले यहाँ पर जो है अगर आप लिमिट लेना चाहते हैं सबसे पहले आपको जो है इसमें अपना अकाउंट बनाना होता है। अकाउंट बनाना नहीं आता है तो उसकी मैंने वीडियो बना दी है, आप चैनल पर सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे आप इसमें अकाउंट कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद में आपको यहाँ पर लिमिट जो है तभी देखने को मिलती है। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि सर जो है हमें कोई तरीका बता दीजिए जिससे हम अपनी लिमिट को देख सकें या अपनी लिमिट को यूज़ कर सकें। तो दोस्तों मैं आपके लिए बता दूँ यहाँ पर दोस्तों अगर जो है आप अपनी एलिजिबिलिटी को यहाँ पर जब तक कि अपना क्यूआर कोड जो आपका मर्चेंट वाला paytail का क्यूआर कोड होता है, जब तक कि आप जो है उसको स्कैन नहीं करोगे तब तक दोस्तों आपको यहाँ पर लिमिट नहीं मिलेगी, ना ही आप उसको यूज़ कर सकते हो। जिन लोगों के मन में ये ख्याल है, बार-बार कमेंट करते हैं कि सर कोई ऐसा ट्रिक बताइए, ऐसा तरीका बताइए, तो अभी तक दोस्तों इस एप्लीकेशन से जो है आप इससे रिलेटेड तो यहाँ पर दोस्तों आप मान लीजिए आप जो है बिना क्यूआर कोड स्कैन करे आप जो है अपनी लिमिट को यहाँ पर नहीं निकाल पाएंगे। अब चलिए दोस्तों यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे लोग ये कमेंट करते हैं कि सर जो अपना क्यूआर कोड है आपके इधर का जो paytail मर्चेंट अगर बिजनेस आपके पास क्यूआर कोड है तो आप उसको व्हाट्सएप पे या दोस्तों कुछ नंबर के थ्रू हमारे पास सेंड कर दीजिएगा। दोस्तों अगर ऐसा संभव होता, अगर किसी के क्यूआर कोड से जो है अगर मैं आपको क्यूआर कोड दे दूँ और आप जो है उसको स्कैन करेंगे, स्कैन करने के बाद में आपको उस लिमिट मिल जाएगी। बट दोस्तों इसमें जो है जैसे आप क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको जो है कोई भी यूपीआई पिन या पिन जो जैसे कि हम गूगल पे या फ़ोनपे का ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसमें हमें जो है अमाउंट डालते हैं, उसके बाद में हमें जो है पिन डालना होता है। लेकिन दोस्तों अगर आप इसमें जो है क्यूआर कोड को स्कैन करते हो उसके बाद में कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपकी लिमिट जो है डायरेक्टली जो है ट्रांसफ़र हो जाती है उसके क्यूआर कोड के अकाउंट में।
तो इसलिए दोस्तों मैं जो है अगर आपको क्यूआर कोड दे दूंगा तो दोस्तों उससे क्या होगा, जैसे कि अगर आप जो है बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो है नहीं जानते हैं तो वो डायरेक्टली जो है कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद में जो आपकी लिमिट है वो मेरे अकाउंट में या जिसका भी आप जो है यहाँ पर क्यूआर कोड लेने वाले हैं तो उसके अकाउंट में सीधे ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो ऐसा दोस्तों बिल्कुल भी ना करें और इस तरह की कमेंट हमें बिल्कुल भी ना करें। अगर मैं दोस्तों आपको दूसरा तरीका बता देता हूँ, हो सकता है मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया भी था। यहाँ पर लिखा है paytail स्टोर व्यू, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर जो है आपके नियर जितने पास में स्टोर होंगे paytail मर्चेंट अकाउंट वाले, तो वो सब आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। जो भी आपको लोकेशन के हिसाब से यहाँ पर नज़दीक लगता है आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में ये इस तरह से आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर डायरेक्शन का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अगर आपको रास्ता नहीं पता है तो आप यहाँ से उसको जो है डायरेक्टली जा सकते हैं यहाँ से। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अपने आसपास का जो है यहाँ पर स्टोर भी जान सकते हैं। बट दोस्तों यहाँ पर जो है ऐसे ये नहीं है कि आप जो है किसी का भी क्यूआर कोड ले रहे हैं ऐसे ही और उस पर जो है पैसे ट्रांसफ़र करें, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ ऐसी कोई भी ट्रिक नहीं है जिससे आप बिना क्यूआर कोड की मदद से अपनी लिमिट को जो है देख सकते हैं या ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर हाँ, अगर कभी भी ऐसी कोई ट्रिक आती है जिससे आप जो है बिना क्यूआर कोड की मदद से अपनी लिमिट को ट्रांसफ़र कर सकेंगे या देख सकेंगे तो उस पर मैं है बहुत जल्द ही वीडियो बना दूंगा, आपको अपडेट करा दूंगा। तो उसके लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो साथ में बेल आइकन वाला बटन है उसको ज़रूर से प्रेस कर लें, क्योंकि जैसे ही हम वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप हमारी वीडियो को मिस ना कर पाएँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।